नमस्कार। इसके पहले हम लोग जैव प्रक्रम और पोषण अध्याय का संक्षिप्त अध्ययन तथा वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अध्ययन चित्र सहित विश्लेषण के साथ कर चुके हैं। इस चैप्टर से जो भी वीवीआई कुल 50 वस्तुनिष्ठ प्रश्न था, यानी कि जैव प्रक्रम और पोषण से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न 50 वस्तुनिष्ठ प्रश्न था, सभी का अध्ययन हो चुका है। यदि आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी उपलब्ध है। अब यहाँ से अध्याय दो श्वसन का यानी कि रिस्पायरेशन का सबसे पहले संक्षिप्त अध्ययन करेंगे, फिर इस चैप्टर में आए सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अध्ययन चित्र सहित विश्लेषण करते हुए समझेंगे। इसके पहले एक निवेदन है, आप चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब, वीडियो लाइक तथा शेयर जरूर करेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग उन सार संग्रह को देखते हैं। श्वसन की सबसे पहले हम लोग परिभाषा समझ लेते हैं। इसका डेफिनेशन इस प्रकार से संक्षिप्त रूप से दिया गया है कि श्वसन उन सभी प्रक्रियाओं का सम्मिलित रूप है जिनके द्वारा शरीर में ऊर्जा अर्थात एनर्जी का उत्पादन होता है, यानी एनर्जी प्राप्त होता है। श्वसन क्रिया का समीकरण इस प्रकार से लिखा गया है, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, यानी C six C six H बारह ओ सिक्स यह ग्लूकोज का सूत्र है और इसके साथ जब ऑक्सीजन प्रतिक्रिया करती है तो यह सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, एच टू ओ जल और अंतिम में एनर्जी यानी कि ऊर्जा प्राप्त होती है जो शरीर के लिए आवश्यक होता है। इसके बाद इसी में ग्लूकोज से संबंधित बातें कही गई है कि सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स यानी ग्लूकोज को कोशीय ईंधन यानी सेल फ्यूल कहा जाता है, कोशीय ईंधन कहा जाता है। यहाँ प्रश्न पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव में जब हम लोग देखेंगे तो कहा जाएगा कि कोशीय ईंधन किसे कहा जाता है, तो ग्लूकोज को कोशीय ईंधन कहा जाता है। ग्लूकोज अणुओं का ऑक्सीकरण कोशिकाओं में होता है, यानी कि ग्लूकोज अणुओं का ऑक्सीडेशन, ऑक्सीकरण कोशिकाओं में होता है, अतः इसे कोशीय श्वसन कहते हैं। इसके बाद आगे है कि कोशिकीय श्वसन के कितने प्रकार हैं, तो यहाँ पे कहा गया है कि कोशिकीय श्वसन के दो प्रकार हैं, यानी कोशिकीय श्वसन को दो भागों में विभक्त किया गया है। पहला है वायवीय श्वसन और दूसरा है अवायवीय श्वसन। यानी वायवीय श्वसन क्या है, उसके बाद अवायवीय श्वसन क्या है, इसकी विस्तृत जानकारी हम लोग आगे चल करके धीरे धीरे प्राप्त करते चलेंगे।
यहाँ पे वायवीय श्वसन के बारे में विशेष रूप से बताया गया है, यानी वायवीय श्वसन की यदि परिभाषा पूछे तो आप इन चार पॉइंट्स को यदि लिख देते हैं, एक दो तीन चार, तो इसकी परिभाषा भी हो जाएगी। उसके बाद अवायवीय श्वसन को पुनः यहाँ चार पॉइंट्स के रूप में मेंशन किया गया है, इसे परिभाषा के रूप में भी लिख सकते हैं। और दोनों में क्या डिफरेंस है वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन में, यहीं से हम लोग इसको भी समझ लेंगे। तो वायवीय श्वसन की सबसे पहले बात करें तो यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होती है, यानी वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होती है। दूसरा इसका पॉइंट है कि प्रथम चरण यानी कि फर्स्ट स्टेप कोशिका द्रव में, ध्यान रखिएगा कि इसका पहला चरण वायवीय श्वसन का पहला चरण कोशिका द्रव में और इसका दूसरा चरण माइटोकॉन्ड्रिया में पूरा होता है। क्लियर है। तीसरा पॉइंट है ग्लूकोज यानी कि सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू और जल बनता है एच टू ओ। चौथा इसका पॉइंट है कि वायवीय श्वसन में अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती है, बनिस्पत अवायवीय श्वसन के इसमें अधिक ऊर्जा मुक्त होती है। उसके बाद अवायवीय श्वसन के बारे में पुनः चार पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे, यानी कि वायवीय श्वसन यहाँ पे है और इसका पॉइंट्स यहाँ पे दिया हुआ है, इसे भी हम लोग समझेंगे। इसे भी चार पॉइंट्स में मेंशन किया गया है। यह यानी कि अवायवीय श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में संपन्न होती है, यानी इसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन वायवीय में देखे थे कि यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होती है। उसके बाद अवायवीय का दूसरा पॉइंट है कि इसमें पूरी प्रक्रिया कोशिका द्रव में ही संपन्न हो जाती है, लेकिन इसमें देखे थे वायवीय श्वसन में कि इसकी पूरी प्रक्रिया दो चरणों में संपन्न होती है। पहला चरण में कोशिका द्रव और दूसरा चरण में माइटोकॉन्ड्रिया होता था। तीसरा इसका पॉइंट है अवायवीय श्वसन का कि ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है, पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं होता है, आंशिक ऑक्सीकरण होता है तथा पायरुवेट इथेनॉल यानी कि इथाइल अम्ल या तो इसको कह सकते हैं बनता है। उसके बाद आगे है कि इसमें कम ऊर्जा मुक्त होती है। तो स्पष्ट है यदि कि वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन में अंतर स्पष्ट कहे करने के लिए तो क्लियर है कि इसमें वायवीय श्वसन में ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है, इसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होती है, ऑक्सीजन नहीं होता है।
दूसरा पॉइंट है कि प्रथम चरण कोशिका द्रव में और दूसरा चरण माइटोकॉन्ड्रिया में पूरा होता है, लेकिन अवायवीय श्वसन में इसकी पूरी प्रक्रिया, इसका संपूर्ण प्रोसेस कोशिका द्रव में ही संपन्न हो जाती है। तीसरा था कि ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, लेकिन यहाँ पे ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है। वायवीय श्वसन में अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती है, लेकिन अवायवीय श्वसन में कम ऊर्जा मुक्त होती है अपेक्षाकृत वायवीय श्वसन का। इसके बाद आगे है पौधों में श्वसन, यानी पौधों में श्वसन की क्रियाविधि। तो इसका यह सब पॉइंट याद रखेंगे कि श्वसन विसरण क्रिया से होता है, यानी कि पौधों में श्वसन विसरण की क्रिया द्वारा होती है। सभी भाग, यानी कि पेड़ में जितने भी भाग हैं, सभी भाग, जड़ हुआ, तना हुआ, पत्तियां, सभी के द्वारा श्वसन प्रक्रिया पूरी होती है, यानी श्वसन प्रक्रिया की जाती है। पत्तियों में रंध्रों, यानी पत्तियों में जो छोटे-छोटे रंध्र पाए जाते हैं, तना की कड़ी त्वचा, जो वृद्ध पेड़ हो चुके हैं उसकी कड़ी त्वचा पर स्थित वात रंध्रों एवं अंतरकोशिकीय स्थानों से ऑक्सीजन ग्रहण किया जाता है। जड़ से निकले मूल रोम एपिडर्मल, यानी कि जड़ से जो मूल रोम निकलता है उसे एपिडर्मल कहा जाता है, और एपिडर्मल कोशिका से विकसित होती है, यानी कि जड़ के जो मूल रोम है वह एपिडर्मल कोशिका से विकसित होती है। इन्हीं मूल रोमों से जड़ ऑक्सीजन ग्रहण करते रहता है, यानी हमेशा O2 ऑक्सी ग्रहण करते रहता है। आगे इसका है, इसी में कुछ और भी पॉइंट्स है। संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है। हम लोग इस बात से भलीभांति अवगत हैं कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए चार आवश्यक घटक होते हैं, जिसमें सूर्य प्रकाश जरूरी है, सूर्य की रोशनी। दिन में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, सूर्य की रोशनी प्राप्त होते रहती है, लेकिन रात्रि के समय में सूर्य नहीं होता है तो उस समय प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो पाती है। तो जिस समय दिन होता है, सूर्य प्रकाश उपलब्ध होती है, उस समय प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 और O2, यानी कि CO2 ग्रहण किया जाता है और O2 निकलता है, परंतु रात्रि में प्रकाश संश्लेषण नहीं होने के कारण CO2 ही निकलते रहता है। इसके बाद आगे है इसका सार संग्रह में जंतुओं में श्वसन। तो जंतुओं में श्वसन एक कोशिकीय जीव यानी कि एक सेल से बना हुआ जीव अमीबा और पैरामीशियम है। यानी कि पूछा जाए कि अमीबा और पैरामीशियम कितने सेल से बना हुआ है, तो स्पष्ट है कि यह एक कोशीय जीव होता है और इसमें श्वसन की क्रिया झिल्ली से विसरण द्वारा होता है। जंतुओं में श्वसन अंग के प्रकार हैं, तो जंतुओं में श्वसन अंग के तीन प्रकार हैं। पहला है श्वास नली, दूसरा है गिल्स और तीसरा है फेफड़ा।
तो श्वास नली जिसे ट्रैकिया भी कहा जाता है, तो इसके बारे में संक्षिप्त जानकारी हम लोग प्राप्त कर लें कि श्वसन क्रिया में रक्त का प्रयोग नहीं होता है, यानी कि श्वास नली क्रिया द्वारा जो जीव श्वसन की क्रिया करते हैं उसमें रक्त का प्रयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि उस रक्त में, उसके शरीर में जो रक्त पाया जाता है हीमोग्लोबिन की अनुपस्थिति होती है। इस वजह से श्वसन की क्रिया श्वास नली द्वारा होती है और रक्त का इसमें प्रयोग नहीं होता है। और इसमें वैसे जीव हैं जो श्वास नली द्वारा श्वसन की क्रिया करते हैं, वह है तिलचट्टा और टिड्ढा। उसके बाद दूसरा है गिल्स। स्पष्ट है, श्वसन गैसों का आदान प्रदान रक्त और जल के बीच विसरण के द्वारा संपन्न होता है और गिल्स के द्वारा श्वसन की क्रिया करने वाले मछली होते हैं जो कि फेमस है। उसके बाद फेफड़ा, फेफड़ा से श्वसन करने के लिए यह वर्टिब्रेटा समूह के जंतुओं में श्वसन के लिए फेफड़ा पाया जाता है और इस उपसंघ के जीव है मनुष्य, मेढक इत्यादि भी है और भी इसमें बहुत सारे जोड़ सकते हैं जो कि उपसंघ वर्टिब्रेटा से संबंधित है। इसके बाद है मानव श्वसन तंत्र। मनुष्य के श्वसन अंग यानी कि मानव श्वसन तंत्र का निर्माण निम्नलिखित अंगों से हुआ है। पहला है नासिका छिद्र, उसके बाद दूसरा है स्वर यंत्र, तीसरा है श्वास नली और चौथा है फेफड़ा। आप इस चित्र से स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं कि नासिका वेश्म यहाँ से प्रारंभ हुआ है, मुख है यहाँ पे, उसके बाद गला, लैरिक्स, ट्रैकिया, फेफड़ा इत्यादि, यानी कि इन तंत्रों से, इन अंगों से मानव श्वसन तंत्र का निर्माण होता है। नासिका मुख द्वार के ठीक ऊपर, चित्र में स्पष्ट था, चित्र भी आप देख सकते हैं, यहाँ से स्पष्टता होते जाएगी कि नासिका यानी कि यह जो नासिका है मुख द्वार, मुख नीचे है, यानी इस पार्ट से ऊपर, ठीक ऊपर स्थित होती है। नासिका वेश्म अंदर की ओर ग्रसनी में कंठ द्वार के समीप खुलता है। क्लियर, यहाँ पे कंठ द्वार के समीप खुलता है। ग्रसनी कंठ द्वार के ठीक नीचे एक छोटी रचना स्वर यंत्र में खुलती है तथा स्वर यंत्र श्वास नली में खुलते जाता है। तो इस प्रकार से जो श्वसन की क्रियाएं हैं पूरी होती जाती है। उसके बाद श्वसन क्रिया विधि यानी कि श्वसन का रिस्पायरेटरी जो प्रोसेस है उसका क्या विधि है, उसका क्या प्रोसेस है, इसको हम लोग यहाँ पे समझ लें कि श्वसन क्रिया विधि को दो भागों में विभक्त किया गया है। एक है प्रश्वास और दूसरा है उच्छ्वास, यानी कि पहला हुआ प्रश्वास और दूसरा हुआ उच्छ्वास। प्रश्वास में नासिका छिद्र की सहायता से ऑक्सीजन ग्रहण किया जाता है, यानी कि O2 को ग्रहण किया जाता है। उसके बाद उच्छ्वास में इसके जस्ट विपरीत होता है, ऑक्सीजन जो ग्रहण किया गया है उसे शारीरिक क्रियाओं द्वारा ऊर्जा प्राप्त कर ली जाती है और उसके बाद जो शेष सी ओ टू प्राप्त होता है वह फिर नासिका छिद्र से बाहर निकाल दिया जाता है। श्वसन की दो अवस्थाएं यानी कि दो अवस्थाएं हुई थी, प्रश्वास और उच्छ्वास, यानी कि प्रश्वास और उच्छ्वास मिलकर श्वासोच्छ्वास कहलाती है। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जो श्वसन चैप्टर यानी कि रिस्पायरेसी चैप्टर से संबंधित जो महत्वपूर्ण सार संग्रह था उसको हम लोग पढ़ने का प्रयास किए। अब इससे रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण वीवीआई प्रश्नों का संग्रह होगा उसको हम लोग अगले वीडियो में चित्र सहित विश्लेषण, विश्लेषणात्मक रूप से पढ़ने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।